तो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ कि अगर आप Table Fan या वॉल फैन के मोटर से जो तीन वायर जो निकलते हैं उसका आप कनेक्शन कैसे करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे मेरे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। देखिए यहाँ पर जो Table Fan रखा है इसके मोटर से तीन वायर आई हुई है, एक ब्लैक वायर, एक रेड वायर, एक येलो वायर। इन तीनों वायरों को हम आइडेंटिफाई करेंगे। देखिए यहाँ पर एक Capacitor लगा हुआ है, Capacitor की दो वायर है। इसको टेस्ट करने के लिए हम सीरीज टेस्ट लैम्प का यूज़ करेंगे। सीरीज टेस्ट लैम्प बनाना बहुत ही आसान है, अगर आपको नहीं आता तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप आसानी से देख के बना सकते हैं। अब हम सीरीज टेस्ट लैम्प को एक जगह टेम्प्रोरी फिक्स कर दें ताकि हमें आसानी से दिख सके जो भी हम एक्सपेरिमेंट इसके अंदर कर रहे हैं, जो भी हम टेस्ट कर रहे हैं आसानी से दिख जाएगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक तार से इसे ऐसे बांध दिया है ताकि ये इधर उधर गिरे ना। तो देखिए मैंने इधर एक साइड में रख दिया इसे। अब हम सीरीज टेस्ट लैम्प से चेक कर लेते हैं। देखिए मैंने ब्लैक वायर और रेड वायर पे लगाया तो हमारा बल्ब तेज़ जल रहा है। अब ब्लैक वायर और येलो वायर पे लगाते हैं तो देखिए यहाँ पर बल्ब हमारा अभी भी तेज़ जल रहा है। अब हमें क्या करना है, रेड वायर और येलो वायर पे लगाते हैं तो देखिए हमारा यहाँ पर जो बल्ब है वो बहुत कम जल रहा है। इसका मतलब जो हमारी रेड वायर है और ये येलो वायर है, इन दोनों में से एक वायर स्टार्टिंग की है और एक वायर रनिंग की है। जिन दो वायरों पर सीरीज टेस्ट लैम्प का बल्ब बहुत कम जलता है उसका जो अपोजिट वायर होता है वो कॉमन का वायर होता है। तो जो हमारा ब्लैक वाला वायर है वो हमारा कॉमन का वायर है और कॉमन के वायर से हम Capacitor कनेक्ट नहीं करते। अब हमें क्या करना है, जो हमारा रेड वाला वायर है उस रेड वाले वायर को एक Capacitor के वायर से कनेक्ट कर देते हैं। ये जो ब्लैक वाला वायर है इसको साइड कर देते हैं। देखिए मैंने ये रेड वाले वायर को ये Capacitor के एक वायर से कनेक्ट कर दिया है। अब जो Capacitor का दूसरा वायर है इस येलो वाले वायर से कनेक्ट कर देंगे और जो हमारा कॉमन का वायर है उसको एक साइड कर दिया हमने। अब हमारा जो वायर था Capacitor का एक रेड वायर के साथ कनेक्ट हो गया और एक येलो वायर के साथ कनेक्ट हो गया। अब हमें सीरीज टेस्ट लैम्प से फिर दोबारा चेक करना है। देखिए मैं सीरीज टेस्ट लैम्प से चेक करता हूँ। एक वायर मैंने ब्लैक पे लगा दी, एक वायर मैंने येलो पे लगा दी। देखिए जो हमारा फैन चल रहा है वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चल रहा है, खड़ी सीधी डायरेक्शन में चल रहा है। अगर हम पीछे से देखते हैं, अगर हम इसे सामने से देखेंगे तो सामने से ये हमें एंटी क्लॉकवाइज चलता हुआ दिखाई देगा। जो एक्चुअल का फ़ैन की जो रोटेशन होती है वो क्लॉकवाइज होती है। अगर हम सामने से देखते हैं तो ये रोटेशन इसकी उल्टी है। अब हम ब्लैक वायर और रेड वायर पे लगा के चेक करते हैं तो देखिए जो फ़ैन चल रहा है हमारा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चल रहा है, घड़ी की उल्टी दिशा में चल रहा है। अगर इस फ़ैन को हम सामने से देखेंगे तो सामने से ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलता हुआ दिखाई देगा, घड़ी की चलती दिशा में दिखाई देगा। ये एक्चुअल रोटेशन है। अगर हम इसे सामने से देखते हैं तो क्लॉकवाइज घड़ी की चलती दिशा में दिखाई देगा। तो ये जो हमारा येलो वाला वायर है इसे हमें कोई सप्लाई नहीं देनी है। बचा हमारा जो ब्लैक वायर और रेड वायर है उसे हम सप्लाई से कनेक्ट करेंगे। देखिए जो मेन सप्लाई ले लेते हैं, एक वायर ले लिया, इसमें एक फेस न्यूट्रल है। एक वायर को हम क्या करते हैं, ब्लैक वाले वायर से ज्वाइंट कर देते हैं और जो दूसरा वायर है वो हम इस रेड वाले वायर से कनेक्ट करेंगे, जिसपे कि फ़ैन सीधा चल रहा था। अगर हम सामने से देखें तो क्लॉकवाइज चलता हुआ दिखाई दे रहा था और बैक साइड से एंटी क्लॉकवाइज चलता हुआ दिखाई दे रहा था। तो इस पर अच्छी तरह से टेप लगा देंगे।
देखिए मैंने वायर कनेक्ट कर दिया है, एक वायर ब्लैक वाले पे कनेक्ट किया है, एक वायर मैंने इस रेड वाले पे कनेक्ट किया है जो Capacitor के साथ कनेक्ट थी। और यहाँ पर जो येलो वाली वायर थी इसका भी वायर एक Capacitor के साथ कनेक्ट था। ये जो हमारी येलो वाली वायर थी जिसके साथ एक Capacitor की वायर कनेक्ट थी, इस पर मैंने टेप लगा दिया है। देखिए एक वायर ये बच गया था, ब्लैक वाला वायर कॉमन का जो है, इस पर हमने एक सप्लाई दी है, इस पर भी अच्छी तरह से टेपिंग कर देंगे। ये देखिए मैंने तीनों पे टेप लगा दिया है। अभी जो हमारा ब्लैक वाला कॉमन का वायर है इससे एक सप्लाई कनेक्ट की है, और ये जो रेड वाली वायर है जो Capacitor के साथ कनेक्ट है इसके इससे एक सप्लाई कनेक्ट की है हमने। अभी सीरीज टेस्ट लैम्प के बल्ब को हम हटा देते हैं और चला के चेक कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर सप्लाई कनेक्ट कर देता हूँ मैं, यहाँ पर इसे ऑन करते हैं। देखिए जो हमारा फ़ैन है वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चल रहा है, घड़ी की उल्टी दिशा में चल रहा है। अगर हम इसे सामने से देखेंगे तो ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलता हुआ दिखाई देगा, घड़ी की सीधी डायरेक्शन में। तो देखिए इसको मैं फ्रंट साइड की में ले आता हूँ ताकि कन्फ्यूज़न ना हो। अब इसकी सप्लाई को ऑन करके देखते हैं। तो देखिए हमारा जो फ़ैन है वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चल रहा है। पीछे से हमने देखा तो एंटी क्लॉकवाइज चल रहा था, सामने से हमारे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चल रहा है, घड़ी की चलती दिशा में चल रहा है। तो ये जो हमारी इसकी रोटेशन है वो ठीक है। ये जो हमारा वॉल फ़ैन है या Table Fan है वो घड़ी की सीधी डायरेक्शन में चलता है अगर इसे सामने से देखते हैं तो। अगर आपको कनेक्शन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम होती है तो आप Comment करके पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे मेरी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।